Good morning all my dear friends. तो NCERT biology का ये सेकंड वीडियो है। इस वीडियो में हम देखेंगे कि जब भी कोई नया जीव खोजा जाता है तो उसका जो classification होता है वो किस तरीके से किया जाता है, ठीक है, किसी भी जीव को साइंटिफिक नेम किस तरीके से दिया जाता है, और इसके जो classification में हमें देखने को मिलते हैं जैसे कि kingdom, फाइलम, क्लास, ऑर्डर, इन सबको कैसे डिसाइड किया जाता है और इनका क्या सीक्वेंस होता है, इन्हीं सभी चीज़ों को हम बहुत ही शानदार ट्रिक की सहायता से समझने का प्रयास करेंगे। इससे पहले का जो फर्स्ट वीडियो था उसमें हमने देखा था कि धरती पर जीवन की उत्पत्ति कैसे हुई और उससे रिलेटेड कौन-कौन सी थ्योरीज प्रचलन में है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो मैंने डिस्क्रिप्शन में उसकी प्लेलिस्ट की लिंक दे रखी है, वहां से आप जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए चीजों को एक एक करके समझते हैं। इससे पहले कि हम बात करें मॉडर्न classification सिस्टम की, हम बात करते हैं फादर ऑफ टेक्सोनॉमी की। तो फादर ऑफ टेक्सोनॉमी कहा जाता है कैरोलस लीनियस को। कैरोलस लीनियस को फादर ऑफ टेक्सोनॉमी इसलिए कहा जाता है क्योंकि इनकी एक बुक थी, उस बुक का नाम था सिस्टेमा नेचुरी, ठीक है। उस बुक में इन्होंने बताया था कि जब भी कोई नया जीव खोजा जाएगा, नए Plant की खोज होगी, तो उसको साइंटिफिक नेम किस तरीके से दिया जाएगा और जो मॉडर्न classification सिस्टम है, आधुनिक वर्गीकरण प्रणाली है, वो किस तरीके से कार्य करेगी। और इन्होंने अपना एक classification का सिस्टम भी दिया था, इसी कारण इनको फादर ऑफ टेक्सोनॉमी कहा जाता है। अब बात करें कि किसी भी नए खोजे गए जीव को या किसी भी Plant को किस तरीके से साइंटिफिक नेम दिया जाता है, तो उसके लिए वर्तमान में जो सिस्टम चल रहा है उस सिस्टम का नाम है द्विनाम पद्धति। द्विनाम पद्धति या बाइनोमियल नोमेनक्लेचर इसको बोलते हैं। ये दिया गया था कैरोलस लीनियस के द्वारा, जिनको भी हमने डिस्कस किया था, जिनको फादर ऑफ टेक्सोनॉमी कहते हैं। और इस सिस्टम में ये होता है, जैसे अगर इसको एक एग्जाम्पल की सहायता से समझें तो ये है, यहाँ पर देखने को मिलता है बाघ। बाघ को हम इंग्लिश में बोलते हैं टाइगर, बट अगर साइंटिफिक नेम की बात करें तो बाघ का साइंटिफिक नेम होता है पैंथेरा टाइग्रिस। तो यहाँ पर आपने देखा कि नॉर्मल नेम में तो आपको एक ही वर्ड देखने को मिल रहा है, बट साइंटिफिक नेम में हमें दो वर्ड देखने को मिल रहे हैं। अब ये दो वर्ड का मतलब ये होता है, इसमें जो पहला वर्ड होता है वो होता है इस स्पेसिफिक जानवर या Plant का वंश का नाम, जीनस का नाम, और जो सेकंड वर्ड होता है इसकी स्पीसीज या जाति का नाम। तो पेंथेरा जो है वो टाइगर का वंश है, जीनस है, और टाइग्रिस जो है वो इसकी जाति या स्पीसीज है, ठीक है, ये स्पीसीज लिखा हुआ है। तो अब आप सोच रहे होंगे कि ये वंश और जाति या जीनस, स्पीसीज ये सब क्या होता है। तो चलिए इन सारे सीक्वेंस को बहुत ही शानदार ट्रिक और बहुत ही शानदार कॉन्सेप्ट की सहायता से मैं आपको समझाऊंगा। चलिए समझते हैं उसको। ये यहाँ पर आप देख पा रहे हैं केविन पीटरसन को, ये नाम आप याद रखिएगा, ये नाम आपको बहुत ही हेल्प करने वाला है। तो बात करें classification की, तो classification स्टार्ट होता है kingdom से, ठीक है। जितने भी जीव जंतु और प्लांट्स हैं धरती पर, उनको सबसे पहले kingdom में डिवाइड किया जाता है। kingdom के अंदर हमें बहुत सारे फाइलम देखने को मिलते हैं और एक फाइलम के अंतर्गत क्लासेस होती है, फिर उसके अंदर ऑर्डर्स होते हैं, फैमिलीज होती है, जीनस होते हैं और स्पीसीज होती है। अब आप सोच रहे होंगे कि ये तो बहुत ही कंफ्यूजन हो जाएगा कि कौन सी चीज किसके अंतर्गत आ रही है, कौन बड़ा है कौन छोटा है। तो इन सबको याद करने के लिए हम इसको इस तरीके से लिखते हैं, ठीक है। यही चीजें मैंने कुछ इस तरीके से लिख ली, मैंने कुछ भी नहीं किया, बस कुछ वर्ड को यहाँ पर मैंने हाईलाइट कर दिया। और इन हाईलाइटेड वर्ड को अगर मैं बाहर निकालता हूँ तो ये कुछ इस तरह की लाइन मुझे बनाकर देते हैं। जैसे kingdom से मैंने के निकाला, उसको यहाँ लिख लिया, फाइलम से पी निकाल के लिख लिया तो के पी हो गया, ठीक है, केविन पीटरसन हो गया, केविन पीटरसन को हम के पी भी बोलते हैं, तो के पी यहाँ पर आ गए। और क्लास और ऑर्डर से मैंने सी और ओ ले लिया था और फैमिली वैसा का वैसा लिख दिया, और जीनस से जिन ले लिया और स्पीसीज से स्पी ले लिया। तो ये कुछ इस तरह की लाइन बनाता है, जिसको हिंदी में अगर देखें तो ये इस तरह से आती है, जैसे केपी को फैमिली जान से प्यारी, ठीक है, मतलब केविन पीटरसन जो है इनको फैमिली जान से प्यारी है।
बस यही लाइन हमें जो classification का सारा का सारा सीक्वेंस है वो याद करा देगी। देखिए कैसे याद कराएगी। क्या थी हमारी लाइन? केपी को फैमिली जान से प्यारी। के से क्या हो जाएगा हमारा? के से हो जाएगा हमारा kingdom, ठीक है। पी से क्या हो जाएगा? kingdom के अंतर्गत होते हैं बहुत सारे फाइलम, तो पी से हो जाएगा हमारा फाइलम। फाइलम के अंतर्गत बहुत सारी क्लासेस आती है, तो सी से हमारा हो जाएगा क्लास और ओ से हो जाएगा हमारा ऑर्डर, क्योंकि क्लास के अंदर बहुत सारे ऑर्डर्स होते हैं। ऑर्डर के अंतर्गत बहुत सारी फैमिलीज होती है जो यहाँ पर लिखा हुआ है। एक फैमिली के अंदर हमें बहुत सारे जीनस देखने को मिलते हैं और एक जीनस के अंदर बहुत सारी स्पीसीज हो सकती है। तो इस तरीके से एक लाइन केपी को फैमिली जान से प्यारी, उससे हमें सारा का सारा classification का जो हायरार्की है वो याद हो जाएगा। अब चलिए जो भी kingdom, फाइलम, क्लास, ऑर्डर है इनको हम एक बहुत ही शानदार एग्जाम्पल की सहायता से समझते हैं, इन सब का मतलब क्या होता है और इनको हम किस तरीके से डिसाइड करते हैं। यहाँ पर वही एग्जाम्पल हम लेंगे टाइगर वाला। अब टाइगर के अगर kingdom की बात करें तो देखिए जितने भी जीव जंतु धरती पर हैं उनको हमने पांच kingdom में डिवाइड कर रखा है, ठीक है। पांच kingdom कौन कौन से हैं? मोनेरा, प्रोटिस्टा, प्लांटी, एनिमेलिया और फंगाई। मोनेरा में हम एक कोशिकी जीवों को रखते हैं जैसे बैक्टीरिया वगैरह। प्रोटिस्टा में भी कुछ यूनिसेलुलर या एक कोशिकी जीव ही आते हैं। प्लांटी में सारे plants आते हैं, animal में animals आते हैं और फंगाई में फंगस आते हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं ना तो ये मोनेरा में आएगा, ठीक है, ना प्रोटिस्टा में आएगा, ना ही ये Plant है, ना ही ये फंगस है। तो इसका kingdom क्या हो जाएगा? बाघ का kingdom हो जाएगा एनिमेलिया। तो kingdom यहाँ पर डिसाइड हो गया, इसका kingdom हो गया इसका एनिमेलिया। अब kingdom के अंदर हमने देखा था कि बहुत सारे फाइलम होते हैं। अब फाइलम की बात करें तो जो kingdom हमारा एनिमेलिया था इसके अंतर्गत बहुत सारे फाइलम्स होते हैं, जैसे कि पोरीफेरा, सिलेंडेटा, मोलस्का, इकाइनोडर्मेटा। उन्हीं में से एक फाइलम होता है कोडेटा। अब कोडेटा फाइलम की विशेषता यह है कि जो भी animals होंगे, अभी हम animals के अंदर ये देख रहे हैं कि जो भी animals होंगे उनकी जो बैकबोन होगी उसके नीचे एक नर्व कॉर्ड देखने को मिलेगी, ठीक है। नर्व कॉर्ड से ही वर्ड निकला कोड और उसी कोड से इन्होंने बना दिया फाइलम कोडेटा। तो बाघ जो है वो भी उन्हीं जानवरों में से एक है जिसके पास नर्व कॉर्ड पाई जाती है। तो बाघ का यहाँ पर फाइलम हो जाएगा कोडेटा। तो kingdom हो गया एनिमेलिया और उसके अंतर्गत फाइलम हो जाएगा यहाँ पर कोडेटा। अब हमने देखा था कि फाइलम के अंतर्गत क्या आते हैं। फाइलम के अंतर्गत होती है बहुत सारी क्लासेस। जैसे कोडेटा फाइलम की बात करें तो इसके अंतर्गत एक क्लास हमें देखने को मिलती है मेमलिया। अब मेमलिया क्लास की विशेषता यह है कि जो भी जानवर, जो भी जीव जंतु जिनके शरीर में स्तन ग्रंथियां मिलती है और उन स्तन ग्रंथियों से जो दूध या मिल्क निकलता है उससे ही अपने बच्चों का पोषण करते हैं। ये वाला कैरेक्टर अगर किसी भी जीव जंतु में मिल रहा है तो उस जीव जंतु को हम रखेंगे क्लास मेमलिया में। मेमलिया या हिंदी में इसको बोलते हैं स्तनधारी, क्योंकि इनमें स्तन ग्रंथियां पाई जाती है। इसमें बहुत से जीव जंतु आते हैं जैसे कंगारू और इंसान भी इसमें देखने को मिलता है, हाथी, हिरण वगैरह, गिलहरी और बाघ भी उन्हीं जानवरों में से एक है जिनके पास स्तन ग्रंथियां देखने को मिलती है। इसलिए बाघ का जो क्लास हो जाएगा वो हो जाएगा मेमलिया। तो kingdom, फाइलम और क्लास को हमने डिसाइड कर लिया। अब क्लास के बाद हम देखें तो बहुत सारे ऑर्डर्स हमें देखने को मिलते हैं। एक क्लास के अंतर्गत बहुत सारे ऑर्डर्स हो सकते हैं। जैसे मेमलिया क्लास की बात करें तो उसके अंदर एक ऑर्डर देखने को मिलता है कॉर्निवोरा। अब ये कॉर्निवोरा जो ऑर्डर है इसकी विशेषता ये है कि जो भी मांसाहारी जंतु होंगे, जो भी कॉर्निवोर्स होंगे, उन सबको हम कॉर्निवोरा ऑर्डर में रखेंगे। जैसे मैमल्स में हमने देखा था कि उसमें तो हाथी भी था, हिरण भी थी, इंसान भी थे, गिलहरी भी थी, तो अलग-अलग तरह के जानवर थे। अब इनको इन्होंने ऑर्डर के हिसाब से डिवाइड कर दिया।
उसमें से एक ऑर्डर है कॉर्निवोरा, और जो बाघ है ये भी मांसाहारी जंतु है, इसलिए इसको हम कॉर्निवोरा ऑर्डर में रखेंगे और इस तरीके से इसका ऑर्डर हो जाएगा कॉर्निवोरा। अब ऑर्डर कॉर्निवोरा के अंतर्गत तो बहुत सारे जानवर हमें देखने को मिलते हैं, जैसे भालू भी था, भेड़िया भी था, शेर भी था। अब इस ऑर्डर के अंतर्गत होती है फैमिलीज, ठीक है। कॉर्निवोरा जो ऑर्डर है उसके अंतर्गत एक फैमिली देखने को मिलती है, उसको बोलते हैं हम फेलिडी फैमिली, या हिंदी में या आम बोलचाल में इसको देखें तो इसको बोलते हैं हम बिल्ली परिवार। मतलब बिल्ली की जो बॉडी होती है उससे मिलते जुलते शरीर की संरचना वाले जो भी जानवर होते हैं उसको हम रखते हैं फेलिडी फैमिली के अंतर्गत। जैसा कि हम जानते हैं कि बाघ जो है वो भी बिल्ली परिवार का ही सदस्य है, ठीक है, फेलिडी फैमिली का सबसे बड़ा मेंबर देखने को मिलता है। तो बाघ का जो फैमिली हो जाएगा वो हो जाएगा फेलिडी फैमिली। इस तरीके से हमने बाघ का kingdom, फाइलम, क्लास, ऑर्डर और फैमिली हमने डिसाइड कर लिया। अब फैमिली के अंतर्गत हमने देखा था कि एक फैमिली के अंतर्गत हमें बहुत सारे जीनस देखने को मिलते हैं, उन्हीं जीनस में से एक है पैंथरा, ठीक है। अभी हमने बिल्ली परिवार देखा था, उस बिल्ली परिवार में तो बहुत सारी बिल्लियां थी, छोटी बिल्ली थी, बर्फ पे रहने वाली बिल्ली थी। अब इनमें से एक जीनस होता है पैंथरा, जो भी बड़ी साइज वाली बिल्लियां थी उनको इस जीनस में रख दिया, जैसे कि बाघ देख पा रहे हैं आप यहाँ पर, तेंदुए देख पा रहे हैं, चीता देख पा रहे हैं और शेर देख पा रहे हैं। ये सारे के सारे जो भी बिल्ली परिवार के सदस्य हैं ये सब हो जाएंगे पैंथरा जीनस में, ठीक है। तो इस तरीके से इसका जीनस हो जाएगा पैंथरा। अब बात करते हैं स्पीसीज की। तो जैसा हमने देखा था कि पेंथरा जो जीनस था उसके अंतर्गत हमें शेर भी देखने को मिल रहा था, चीता भी था, बाघ भी था। अब ये जो सारे स्पेसिफिक जानवर होते हैं उनकी जो स्पीसीज होती है, मतलब टाइगर जो होंगे उनकी जो स्पीसीज है उसके लिए जो साइंटिफिक टर्म होगा वो होगा टाइग्रिस। इस तरीके से हमने साइंटिफिक नेम इसका देखा था वो था पेंथरा टाइग्रिस। तो पेंथरा हमने लिया था जीनस से क्योंकि पेंथरा जीनस के अंतर्गत ही आता है, और टाइग्रिस हमने लिया था इसकी स्पीसीज से क्योंकि जितने भी टाइगर हैं पूरी धरती पर उन सबको हम साइंटिफिक टर्म में टाइग्रिस बोलते हैं। इस तरीके से जीनस और स्पीसीज के नाम से हम किसी भी जानवर का साइंटिफिक नेम डिसाइड करते हैं और उसी के हिसाब से टाइगर का साइंटिफिक नेम हो जाएगा पैंथरा टाइग्रिस। तो ये था हमारा हायरार्की ऑफ classification का वीडियो। उम्मीद करते हैं जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो प्लीज वीडियो को लाइक और कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि ऐसे ही वीडियो जब भी हम अपलोड करें तो उनके नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ाई करते रहिए, अपना ख्याल रखिए। बहुत बहुत धन्यवाद।